नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बाबा रामदेव के खिलाफ बिहार के 50 थानों में दर्ज होने वाली एफआईआर के बारे में। आयुर्वेद बनाम एलोपैथ का मुद्दा उस वक्त उठा जब योग गुरु बाबा रामदेव ने एक मीडिया चैनल से बातचीत के दौरान ये कहा था कि एलोपैथी एक ऐसी स्टूपिड और दिवालिया साइंस है कि पहले क्लोरोक्वीन फेल हुई, फिर रेमडेसिविर फेल हो गई, फिर एंटीबायोटिक फेल हो गई और फिर स्टेरॉइड फेल हो गई, फिर प्लाज्मा थेरेपी के ऊपर भी बैन लग गया। बाबा रामदेव इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि बुखार की कोई दवाई कोरोना पर काम नहीं कर रही है और लाखों लोगों की मौत एलोपैथी की दवा खाने से हुई है। बाबा रामदेव के इसी बयान के बाद से आईएमए और बाबा एक दूसरे के आमने सामने हैं। वहीं अब यह मामला इतना गंभीर हो गया है कि रामदेव के खिलाफ बिहार के 50 थानों में एफआईआर दर्ज करने की तैयारी चल रही है। मिली जानकारी के अनुसार आईएमए ने अब बाबा से दो दो हाथ करने का फैसला कर लिया है। आईएमए के कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार की अध्यक्षता में बीते दिन बैठक का आयोजन करवाया गया था। आईएमए बिहार के कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार एवं राज्य सचिव डॉक्टर सुनील कुमार का कहना है कि राज्य की विभिन्न शाखाओं के सदस्यों द्वारा बाबा रामदेव के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। इस संबंध में आईएमए मुख्यालय द्वारा निर्देश दे दिया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले बिहार की एक अदालत में बाबा रामदेव के खिलाफ मुकदमा दायर किया गया था। बीते दिनों एलोपैथी को मूर्खतापूर्ण विज्ञान बताया था, जिसका एक वीडियो वायरल हो गया था। एलोपैथी पर बयान देने के बाद रामदेव बुरे फंस गए हैं। इसको लेकर अब उनकी मुश्किलें और बढ़ती जा रही हैं। हालांकि बाबा रामदेव की टिप्पणी के बाद आईएमए ने बाबा को खुली चुनौती भी दे दी थी, जिसके तहत इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने कहा कि दोनों तरफ पांच-पांच विशेषज्ञ बैठ जाएं और सार्वजनिक रूप से बहस करें। आईएमए के प्रदेश सचिव डॉक्टर अजय खन्ना ने कहा कि बाबा रामदेव ने हमसे 25 सवाल पूछे हैं, हम उनसे केवल 5 सवाल ही पूछना चाहते हैं। उन्होंने आगे कहा था कि बाबा ने सार्वजनिक रूप से एलोपैथी और डॉक्टरों का मजाक उड़ाया है। कोरोना के समय में सभी डॉक्टर दिन रात मरीजों की सेवा में जुटे हैं। उनके इस बयान से डॉक्टरों का मनोबल गिरा है। उन्होंने कहा कि बाबा को एलोपैथी के बारे में कुछ भी नहीं पता, फिर भी वो सालों से एलोपैथी में काम कर रहे डॉक्टरों से जवाब मांग रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर बाबा इतने बड़े ज्ञानी हैं तो सार्वजनिक मंच पर आकर क्यों बहस नहीं करते। वहीं बिहार की बात करें तो इससे पहले भी आईएमए के आह्वान पर बिहार के कई सरकारी अस्पतालों के जूनियर रेजिडेंट डॉक्टरों ने काला बिल्ला बांधकर बाबा रामदेव के बयान का विरोध किया था। साथ ही पूरे देश में भी विरोधाभास की आंधी देखने को मिली थी। इतना ही नहीं, बाबा के बयान के बाद ट्विटर पर भी बाबा के को गिरफ्तार करने की मांग उठाई गई थी, जिसके बाद अब आईएमए आगे क्या कदम उठाता है यह देखना दिलचस्प होगा। हालांकि बाबा रामदेव के बयान के बाद लगातार उन्होंने कई बार सफाइयां भी दी हैं, जिसके तहत उन्होंने अपने इस बयान का कोई और मतलब नहीं निकालने की बात कही थी। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।